दिवाली क्यों मनाते हैं, आज के वीडियो में पूरा जानकारी मिलेगा, तो जानने के लिए वीडियो को एंड तक जरूर देखें। दिवाली के त्योहार को दीप पर्व अर्थात दीपों का त्योहार कहा जाता है। दिवाली के दीप जले तो समझो बच्चों के दिलों में फूल खिले, फुलझड़ियां छूटी और पटाखे उड़े। क्यों ना हो ऐसा, ये सब त्योहार का हिस्सा है, आनंद का स्रोत है। दीप पर्व अथवा दिवाली क्यों मनाई जाती है, इसके पीछे अलग अलग कहानियां हैं, अलग अलग परंपराएं हैं। कहते हैं कि जब भगवान श्री राम चौदह वर्ष के वनवास के पश्चात अयोध्या नगरी लौटे थे, तब उनकी प्रजा ने मकानों की सफाई की और दीप जलाकर उनका स्वागत किया। दूसरी कथा के अनुसार जब श्री कृष्ण ने राक्षस नरकासुर का वध करके प्रजा को उसके आतंक से मुक्ति दिलाई, तो द्वारका की प्रजा ने दीपक जलाकर उनको धन्यवाद दिया। एक और परंपरा के अनुसार सतयुग में जब समुद्र मंथन हुआ तो धनवंतरी और देवी लक्ष्मी के प्रकट होने पर दीप जलाकर आनंद व्यक्त किया गया। जो भी कथा हो, ये बात निश्चित है कि दीपक आनंद प्रकट करने के लिए जलाए जाते हैं, खुशियां बांटने का काम करते हैं। भारतीय संस्कृति में दीपक को सत्य और ज्ञान का द्योतक माना जाता है, क्योंकि वो स्वयं जलता है पर दूसरों को प्रकाश देता है। दीपक की इसी विशेषता के कारण धार्मिक पुस्तकों में उसे ब्रह्मा स्वरूप माना जाता है। ये भी कहा जाता है कि दीपदान से शारीरिक एवं आध्यात्मिक शक्ति प्राप्त होती है। जहां सूर्य का प्रकाश नहीं पहुंच सकता है, वहां दीपक का प्रकाश पहुंच जाता है। दीपक को सूर्य का भाग, सूर्यांश संभवो दीप कहा जाता है। धार्मिक पुस्तक स्कंद पुराण के अनुसार दीपक का जन्म यज्ञ से हुआ है। यज्ञ देवताओं और मनुष्य के मध्य संवाद साधने का माध्यम है। यज्ञ की अग्नि से जन्मे दीपक पूजा का महत्वपूर्ण भाग है। जब सूर्य का जन्म हुआ तब उसने संपूर्ण दिवस संसार को अपने प्रकाश से आलोकित किया। जैसे जैसे उसके अस्त होने का समय समीप आने लगा, उसे ये चिंता होने लगी कि अब क्या होगा, उसके अस्त होने के पश्चात दुनिया में अंधकार फैल जाएगा, कौन मानव के काम आएगा, कौन उन्हें रास्ता दिखाएगा। सहसा एक आवाज आई, आप चिंतित न हो, मैं हूं ना, मैं एक छोटा सा दीपक हूं, पर प्रात काल तक अर्थात आपके उदय होने तक मैं अपने सामर्थ्य भर संसार को प्रकाश देने का प्रयत्न करूंगा। क्या आप भी दिवाली मनाते हैं? एक छोटा सा प्यारा सा कमेंट जरूर करें।
हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा, चल।